प्यारे विद्यार्थियों, आज मैं कक्षा आठ की Hindi पाठ्यपुस्तक दूर्वा भाग तीन में संकलित एक कहानी लेकर उपस्थित हुआ हूँ, जो स्वतंत्रता के संघर्ष से जुड़ी हुई है।
बच्चों।
हमारा देश अंग्रेजों के अधीन रहा और 15 अगस्त 1947 को हमारा देश स्वतंत्र हुआ। विद्यार्थियों, हमारे देश को आज़ाद करने के लिए अनेक स्वतंत्रता सेनानियों ने संघर्ष किया और अपने प्राणों का त्याग किया। मुझे पता है आप लोगों ने सोचा होगा रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे, भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद आदि, लेकिन देश के कोने-कोने में अन्याय के विरोध करते हुए ऐसे अनेक वीर योद्धा पैदा हुए जिन्होंने अन्याय के विरोध में अंग्रेजों से संघर्ष किया और अपने प्राणों का बलिदान दिया। आज हम ऐसे ही एक वीर योद्धा की कहानी पढ़ने जा रहे हैं जो आंध्र प्रदेश से जुड़ी हुई है। कहानी के नायक हैं अल्लूरी श्रीराम राजू। पाठ का नाम है अन्याय के खिलाफ और इसे चकमक से लिया गया है। आप सब इस कार्यक्रम के अंत में कहानी वाचन की आदर्श शैली से अवगत होंगे। कहानी को समझकर अपनी भाषा या बोली में प्रस्तुत कर सकेंगे। कहानी में आए नए शब्दों के अर्थ समझकर वाक्य प्रयोग कर सकेंगे। देश में रहने वाले आदिवासियों के प्रति संवेदनशील और जागरूक हो सकेंगे और जानकारी इकट्ठा करेंगे। कुछ व्याकरणिक बिंदुओं जैसे मुहावरों के सामान्य परिचय एवं प्रयोग से अवगत हो सकेंगे। आइए अब इस पाठ का आदर्श वाचन करते हैं। कहानी का आदर्श वाचन शुरू करते हैं। तेरहवां पाठ, अन्याय के खिलाफ। बात 1922 की है। उन दिनों अंग्रेजों का शासन था। भारत देश अंग्रेजों का गुलाम था। अपने लोगों को तरह-तरह के अत्याचार सहने पड़ते थे। अंग्रेज शासन ने अपने स्वार्थ पूरे करने के लिए भारत के लोगों को बहुत डरा धमका कर रखा था, पर उनकी धमकियों के खिलाफ लड़ने की हिम्मत रखने वाले भी लोग थे। ऐसे ही लोग थे आंध्र प्रदेश के कोया आदिवासी और उनके नेता का नाम था श्रीराम राजू।
आंध्र के घने जंगलों के बीच रहने वाले कोया आदिवासी सीधी सादी खेती के माध्यम से अपनी रोजी रोटी जुटाया करते थे। पर जब से अंग्रेजों ने उनके बीच आकर अपना हक जमाया, उनका जीवन मुश्किल हो गया। अंग्रेजों की योजना थी कि घने जंगलों और पहाड़ों को चीरती हुई एक सड़क बिछाई जाए, पर सड़क के निर्माण कार्य के लिए मजदूर कहाँ से आएँगे? यह सवाल जब तहसीलदार महोदय के सामने आया तो उनकी निगाह कोया आदिवासियों पर पड़ी। तहसीलदार का नाम था बेस्टियन। बेस्टियन को शासन द्वारा सड़क बनवाने का काम सौंपा गया था।
बेस्टियन स्वभाव से बहुत अक्खड़ और क्रूर था।
वह
आदिवासियों के गाँवों में गया।
और बड़े घमंड के साथ खूब चिल्ला चिल्ला कर बोला, दो दिन में जंगल में सड़क बनाने का काम शुरू होगा। तुम सब लोगों को इस काम पर पहुँचना है। अगर नहीं पहुँचे तो ठीक नहीं होगा। अंग्रेज सरकार का हुक्म है, यह जान लो। आदिवासी लोग चुप हो गए। वे उन घने जंगलों के बीच अकेले पड़े थे। वे कुछ पूछें तो किससे, कुछ करें तो क्या? किसी ने हिम्मत करके तहसीलदार से पूछना चाहा कि काम करेंगे तो बदले में क्या मिलेगा, तो बेस्टियन का चेहरा तमतमा गया। क्या मिलेगा? हुक्म बजाना नौकर का काम है, आगे से यह सवाल मत पूछना। आदिवासी सहम गए, काम पर जाने लगे, पर उनका मन नहीं मानता था। वे अपमान से अंदर ही अंदर घुट रहे थे और गुस्से से सुलग रहे थे। उन्हीं दिनों एक साधु जंगलों में आकर रहने लगा था। उस साधु का नाम था अल्लूरी श्री राम राजू। श्री राम राजू ने हाई स्कूल तक पढ़ाई की थी। उसके बाद अगली पढ़ाई छोड़कर वह 18 वर्ष की उम्र में ही साधु बन गया। जब वह उन जंगलों में रहने आया तो आदिवासी लोगों से अच्छी तरह हिल मिल गया। लोग उसे अपने दुख दर्द की कहानी सुनाते और पूछते कि कैसे अपने कष्टों से छुटकारा पाएँ। श्री राम राजू ने आदिवासियों से कहा, अत्याचार के सामने दबना नहीं चाहिए। तुम लोगों को काम पर जाने से मना करना चाहिए। उसकी बात सुनकर आदिवासियों में हिम्मत आई। श्री राम राजू ने उन्हें यह भी बताया कि देश में और लोग भी अंग्रेजों के अत्याचार के खिलाफ लड़ रहे हैं। उनमें एक मशहूर नेता हैं जिनका नाम गांधी जी है। गांधी जी का कहना है कि भारत के लोगों को अंग्रेजी सरकार का सहयोग नहीं करना चाहिए।
अगर कोई अंग्रेज अन्याय करेगा तो हम अन्याय सहने से इनकार करेंगे। यह सब सुनकर कोया आदिवासियों का दिल मजबूत हुआ। फिर क्या था, विद्रोह की ऐसी आग भड़की कि अंग्रेजों के होश उड़ गए। भोले भाले आदिवासियों के मन में भरा सारा अपमान, दुख और क्रोध फूट के निकल पड़ा। भद्राचलम से पर्वतीपुरम तक पूरे इलाके के आदिवासी लोग अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए कूद पड़े। अंग्रेज सरकार के ऐसे छक्के छूटे कि आसपास के राज्यों से सेना बुलानी पड़ी। पर अंग्रेजों की इतनी भारी सेना भी दो साल तक विद्रोह को दबा न पाई। जब संकरी पगडंडियों से सेना की टुकड़ी गुजर रही होती तो जंगलों में छिपे आदिवासी भारतीय सिपाहियों को गुजर जाने देते और जैसे ही अंग्रेज सार्जेंट या कमांडर नजर आते तो उन पर अचूक निशाना लगाते। आदिवासियों के विद्रोह से अंग्रेज सरकार इतना डरने लगी थी कि राजू के दल को आते देखकर थानों से पुलिस भाग जाती थी। श्री राम राजू ने आदिवासियों से कह रखा था कि अंग्रेजों से लड़ो, पर एक भी भारतीय सैनिक का बाल बांका न होने पाए। अंग्रेजों की सेना में बहुत से भारतीय सिपाही भी थे। राजू के आदेश का सख्ती से पालन हुआ। जब वह पहाड़ों से कूच करता था, मानो उन्हें किसी का भय ना हो। आदिवासी लोग पुलिस चौकियों या सेना पर हमला कर देते थे और उनके अस्त्र शस्त्र लूटकर भाग जाते थे। राजू ने एक कोने से दूसरे कोने तक गुप्त संदेश पहुंचाने के लिए गुप्तचरों का जाल फैला रखा था। अंग्रेजी सेना के आने जाने के संदेश ऐसे पहुंचाए जाते कि किसी को कानों कान खबर ना हो। यह सब देखकर अंग्रेजों ने भी अपने दांतों तले उंगली दबा ली। जंगलों और पहाड़ों में राजू के लोग बड़ी फुर्ती से छिपते फिरते। ऐसे इलाके में हथियारों से लदी अंग्रेजों की भारी भरकम सेना अपने आप को कमजोर महसूस करने लगती थी। राजू के लोगों को गांव-गांव का सहारा था। गांव के लोग विद्रोहियों को शरण देते और लाख कोशिश करने पर अंग्रेज उनकी खबर नहीं लगा पाते। फिर अंग्रेजों को एक तरकीब सूझी। उन्होंने सोचा कि आदिवासियों को लड़ाई में तो हरा नहीं पाएंगे, अब इन्हें भूखे रखकर मारना पड़ेगा। अंदर जंगल के गांव में राशन लाने वाले सारे रास्ते बंद कर दिए गए। किसी को भी सामान का एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना मुश्किल हो गया। लोगों की बंदूकों के कारतूस खत्म हो गए। इसके कारण अंग्रेजों के सिपाही गांव में घुसकर लोगों को मारने पीटने लगे। यहां तक कि उगी हुई फसल को भी जलाया जाने लगा।
आदिवासियों की हिम्मत जवाब देने लगी। आखिर कब तक यह तकलीफ बर्दाश्त की जा सकती थी? राजू के कुछ साथी पुलिस की पकड़ में आ गए थे। एक बार राजू भी पुलिस की गिरफ्त में आकर बुरी तरह जख्मी हो गया था। लोग परेशान होकर राजू के पास पहुँचते। राजू भी परेशान था। उससे उनका दुख देखा नहीं गया। राजू ने सोचा कि अगर मैं अंग्रेजों के सामने आत्मसमर्पण कर दूँ तो अंग्रेज इन हजारों लोगों को रोज सताना बंद कर देंगे। उसने देखा कि दो वर्षों के इतने लंबे संघर्ष के बाद लोगों में कठिनाइयों का सामना करने की तैयारी नहीं रह पाई है और अंग्रेज सरकार तो उन्हें भूखा मारकर ही छोड़ेगी। यह सोचकर श्री राम राजू अपने आप को अंग्रेजों के हवाले सौंपने चला। सेना के मेजर गुडॉल मंपा गाँव में डेरा डाले हुए थे। राजू को गिरफ्तार करके उसके सामने पेश किया गया। गिरफ्तारी की खबर सुनकर आसपास के गाँव के लोग बड़ी संख्या में वहाँ इकट्ठे होने लगे। मेजर गुडॉल मन ही मन बहुत अधिक खुश हो रहा था। उसे कहाँ उम्मीद थी कि उनका शिकार खुद जाल में फंसने चला आएगा। राजू मांग कर रहा था कि उसे कचहरी में पेश किया जाए और कानून के हिसाब से उसके साथ बर्ताव हो, पर गुडोल का कोई इरादा नहीं था कि कोर्ट कचहरी के चक्कर में राजू को अपनी जान बचाने का जरा भी मौका मिले। बस उसके इशारे पर एक सिपाही ने राजू पर गोली चलाई और उसका काम तमाम कर दिया गया। इस तरह अल्लूरी श्री राम राजू अपने लोगों की खातिर शहीद हुआ। इसके बाद कोया आदिवासियों का आंदोलन टूट गया, पर अंग्रेज सरकार ने अच्छा खासा पाठ पढ़ लिया था। वे समझ गए थे कि आदिवासियों के साथ मनमर्जी नहीं की जा सकती। तब से आदिवासियों के हितों की रक्षा करने के लिए विशेष कोशिश करने का फैसला हुआ। अपने देश के इतिहास में कोया आदिवासियों ने अन्याय के खिलाफ लड़ने की मिसाल स्थापित की। चकमक से। आपने इस कहानी पाठ के दौरान कुछ नए शब्दों पर गौर किया होगा, तो आइए इनके सामान्य अर्थ एवं वाक्य प्रयोग को जानते हैं। पहला, गुलाम, अर्थात जो किसी के अधीन हो, जिसे अंग्रेजी में स्लेव कहते हैं। वाक्य प्रयोग, गुलाम व्यक्ति अपनी इच्छा से कोई काम नहीं कर सकता। दूसरा, धमकी देना, अर्थात किसी को डांट कर डराना, जिसे अंग्रेजी में थ्रेटन कहते हैं। वाक्य प्रयोग, चोर बैंक लूटने की धमकी देकर चले गए।
तीसरा, हक अर्थात अधिकार, जिसे अंग्रेजी में राइट कहते हैं। वाक्य प्रयोग, जनता का हक है कि वह अपना वोट अपनी इच्छा से करे। चौथा, निगाह अर्थात नज़र, जिसे अंग्रेजी में साइट कहते हैं। वाक्य प्रयोग, सेना की निगाह से बचकर देश के अंदर प्रवेश करना असंभव कार्य है। पांचवा, पगडंडी अर्थात खेतों के किनारे बना हुआ पतला रास्ता, जिसे अंग्रेजी में फुटपाथ कहते हैं। वाक्य प्रयोग, बारिश के कारण पगडंडी में पानी जमा हो गया था। छठा, टुकड़ी अर्थात समूह, अंग्रेजी में जिसे ट्रूप कहते हैं। वाक्य प्रयोग, भीड़ को रोकने के लिए सेना की टुकड़ी तैनात कर दी गई। सातवां, अचूक अर्थात खाली न जाने वाला, जिसे अंग्रेजी में श्योर कहते हैं। वाक्य प्रयोग, भागते हुए चोर पर अचूक निशाना लगाना पुलिस के लिए आसान कार्य नहीं था। आठवां, तरकीब अर्थात उपाय, जिसे अंग्रेजी में आइडिया कहते हैं। वाक्य प्रयोग, कोरोना से बचने की तरकीब है सामाजिक दूरी बनाकर रहना। नवा, मिसाल अर्थात उदाहरण, जिसे अंग्रेजी में एग्जाम्पल कहते हैं। वाक्य प्रयोग, नेताजी द्वारा Hindi में भाषण देना राष्ट्र प्रेम की एक बड़ी मिसाल है। आइए अब हम कहानी के मूल बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। पहली बिंदु है, इस कहानी में अंग्रेजों के अत्याचार को दर्शाया गया है। अंग्रेज भारतीयों पर तरह-तरह के अत्याचार करते थे। अंग्रेज शासन ने भारत के लोगों को बहुत डरा धमका कर रखा था। वे भारतीयों को गुलाम मानते थे। उनका कहना था कि नौकर का काम मालिक के आदेश को मानना मात्र है। आदिवासियों को अपमान सहना पड़ रहा था। दूसरी बिंदु है, इस कहानी में अन्याय के खिलाफ किए गए संघर्ष को चित्रित किया गया है। अंग्रेजों के अत्याचारों का विरोध आंध्र प्रदेश के कोया आदिवासी जन और उनके नेता श्री राम राजू ने किया। उसने आदिवासी लोगों की हिम्मत बढ़ाई। उसने गांधी जी के विचार आदिवासी लोगों तक पहुंचाए और कहा कि भारत के लोगों को अंग्रेजी सरकार का सहयोग नहीं करना चाहिए। अगर कोई अंग्रेज अन्याय करेगा तो हम अन्याय सहने से इनकार करेंगे।
आदिवासी लोगों के दिल मजबूत हुए और भद्राचलम से पर्वतीपुरम तक के पूरे इलाके के आदिवासी लोग इस अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए कूद पड़े। अंग्रेज सरकार के ऐसे छक्के छूटे कि विद्रोह दबाने के लिए आसपास के राज्यों से सेना बुलानी पड़ी। दो साल तक आदिवासी लोग अंग्रेजों का विरोध करती रही। तीसरी बिंदु है, इस कहानी में देश प्रेम और वीरता को दर्शाया गया है। आदिवासी जंगलों में छिपकर अंग्रेजों पर आक्रमण करते थे। श्री राम राजू के निर्देशानुसार अंग्रेजों की सेना में शामिल भारतीय सैनिकों पर आदिवासी लोग आक्रमण नहीं करते थे। आदिवासी लोग पुलिस चौकियों या सेना पर हमला कर देते और उनके अस्त्र शस्त्र लूटकर भाग जाते थे। एक कोने से दूसरे कोने में संदेश भिजवाने के लिए गुप्तचरों का जाल बिछा रखा था। सभी गांव के लोग विद्रोहियों को सहारा देते थे और अंग्रेज कुछ नहीं कर पा रही थी। चौथी बिंदु, यह आदिवासी नेता श्री राम राजू के त्याग और बलिदान की कहानी है। अंग्रेजों ने आदिवासी लोगों के राशन पानी के सभी रास्तों को रोककर उन्हें भूखे रखकर पराजित करने की चाल चली। राजू से आदिवासी लोगों की पीड़ा नहीं देखी गई। उसने खुद अंग्रेजों के सामने आत्मसमर्पण कर दिया ताकि अंग्रेज आदिवासी लोगों को सताना बंद कर दे। लेकिन अंग्रेजों ने चालाकी से राजू की गोली मारकर हत्या कर दी। राजू लोगों के लिए शहीद हो गया और आदिवासी लोगों का आंदोलन टूट गया। कोया आदिवासियों ने अन्याय के खिलाफ लड़ने की मिसाल स्थापित की थी। आइए अब हम कहानी की शैली पर चर्चा करते हैं। यह सच्ची घटना पर आधारित एक प्रेरक कहानी है। कहानीकार ने सीधी सादी मुहावरेदार भाषा का प्रयोग किया है। कहानी अन्याय के विरुद्ध खड़े होने की प्रेरणा देती है और दूसरी तरफ आदिवासी लोगों के प्रति संवेदनशील भावना जगाती है। कहानीकार ने आवश्यकतानुसार उर्दू, अंग्रेजी शब्दों का भी प्रयोग किया है। यह कहानी गांधी जी के असहयोग आंदोलन की ओर भी संकेत करती हुई दिखाई देती है। अन्याय के खिलाफ लड़ने का संदेश भी देती है। कहानी बाल पाठक के मन में वीरता का संचार करती है। विद्यार्थियों, आइए अब हम इस पाठ में प्रयुक्त व्याकरणिक बिंदु पर चर्चा करते हैं। आपने आदर्श वाचन के दौरान कुछ ऐसे वाक्यों पर गौर किया होगा जो आपको काफ़ी रोचक और आकर्षक लगे होंगे। जैसे, एक सिपाही ने उसका काम तमाम कर दिया।
आदिवासियों की हिम्मत जवाब देने लगी। अंग्रेजों ने अपने दांतों तले उंगली दबा ली। किसी को कानों कान खबर न हो। अंग्रेज सरकार के छक्के छूट गए। अंग्रेजों के होश उड़ गए। भारतीय सैनिकों का बाल बांका न होने पाए। इन वाक्यों में काम तमाम करना, हिम्मत जवाब देने लगना, दांतों तले उंगली दबाना, कानों कान खबर न होना आदि वाक्यांश मुहावरे कहलाते हैं। अर्थात सामान्य अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करने वाले वाक्यांश मुहावरे कहलाते हैं। मुहावरों का प्रयोग भाषा को सुंदर, प्रभावशाली तथा संक्षिप्त व सरल बनाने के लिए किया जाता है। मुहावरों को वाक्यों में प्रयोग करने से पहले हमें कुछ ज़रूरी बातों को ध्यान में रखना चाहिए। पहले मुहावरों का अर्थ जान लेना चाहिए। वाक्य में मुहावरे का प्रयोग इस तरह करें कि अर्थ स्पष्ट हो। वाक्य में अर्थ का नहीं, मुहावरे का प्रयोग करना चाहिए। जैसे, पुलिस को देखते ही चोर नौ दो ग्यारह हो गया, अर्थात पुलिस को देखते ही चोर भाग गया। प्रिय विद्यार्थियों, आशा करते हैं कि आपको यह कहानी पसंद आई होगी। हमने आपके लिए कुछ प्रश्न तैयार किए हैं जिनके उत्तर आपको देने हैं। पता कीजिए कि भारत की आज़ादी के लिए संघर्ष करने वालों में आपके प्रदेश से कौन-कौन व्यक्ति थे। उनमें से किसी एक के बारे में मित्रों के साथ चर्चा कीजिए।
निम्नलिखित प्रदेशों में कौन कौन से आदिवासी रहते हैं? इंटरनेट की सहायता से पता करके लिखिए।
सन अठारह सौ सत्तावन में स्वतंत्रता की चिंगारी को फैलाने में कारतूसों ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इंटरनेट की सहायता से इसके बारे में खोजबीन कीजिए तथा अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। आज के कार्यक्रम में हमने सीखा, कहानी वाचन की आदर्श शैली से परिचित हुए, कहानी में आए नए शब्दों के अर्थ और वाक्य प्रयोग को जान सके, कहानी के मूल उद्देश्य से अवगत हुए, मुहावरों के अर्थ और प्रयोग से परिचित हुए। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। तब तक घर पर रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।